Hello friends, welcome to my channel Apni Rasoi. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ।
ताज़े मटर से बनी हुई बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। आप इसे shaam ki chai ke saath खा सकते हैं। ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी और बहुत ही crispy होता है, तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधी कटोरी ताज़ा मटर लिया है। इसे मिक्सी में हमें पीसना है, तो थोड़ा सा हमने यहाँ पे अदरक डाल दिया है और दो हरी मिर्च डाल दी है। तो बिना पानी डाले हुए ही इसे ऐसे ही हम क्रश करेंगे, मतलब पीसेंगे, जितना भी ये पिसा जाएगा, पानी हमें नहीं डालना है। तो ये देखिए थोड़ा सा ऐसे मोटा भी रहेगा तो चलेगा, तो जितना पीस सकते हैं उतना पीस लीजिए। फिर एक पैन या कढ़ाई में हम इसे निकाल लेंगे और इसमें हम एक कटोरी पानी डाल रहे हैं। अभी तक हमने गैस को ऑन नहीं किया है। तो यहाँ पे एक कटोरी हमने पानी डाल दिया है। साथ ही इसमें कुछ मसाले डालेंगे, नमक डालेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाला है, एक चम्मच जीरा डाला है, साथ ही स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और यहाँ गैस को ऑन कर दिया हमने। थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डाल दी है। आप इसमें चाहें तो थोड़े और मसाले भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे ही इसमें बॉयल आना शुरू हो जाए तो जिस कटोरी से हमने पानी डाला है ना, उसी कटोरी से एक कटोरी चावल का आटा डालेंगे। मतलब एक कटोरी पानी डाला तो एक कटोरी चावल का आटा डालेंगे और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब आप इसे मिक्स करते जाएंगे तो एकदम से ये एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। जैसे हम रोटी पराठे के लिए आटा गूंथते उस तरीके से ये मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, तो इसे हम एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे ताकि जल्दी से ठंडा हो जाएगा और आप अच्छे से उसे मिक्स करके ये नाश्ता बना सकते हैं। और इस डो से आप रोटी, पराठा या पूड़ी भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो इसे एक दूसरे बर्तन में हम निकाल लेते हैं। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, तो अब इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे क्योंकि ये पहले से ही अच्छे से एक डो के रूप में आ गया है, तो आपको ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है या फिर इसमें पानी वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं है, एकदम परफेक्ट है ये। तो थोड़ा सा सूखा आटा हम ले लेंगे साइड में और अब इसका हम नाश्ता बनाएंगे। तो एक छोटा सा हमने लोई ले लिया। इस तरीके से आप हाथों से इसे फैला लें या फिर चाहे तो बेलन से थोड़ा सा फैला लें, पर बहुत ज़्यादा इसे पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा मोटा रखेंगे। और आप कोई सा भी डिज़ाइन में इस नाश्ते को बना सकते हैं। आप किसी भी ढक्कन से राउंड शेप में काट लें, सर या फिर रेक्टेंगल शेप में, स्क्वायर शेप में। यहाँ पे मैं कुकी कटर से एक प्यारा सा डिज़ाइन दे रही हूँ। तो अगर आपके पास कुकी कटर हो कोई डिज़ाइन वाली तो आप उससे कट कर लें या फिर जैसा चाहे वैसा डिज़ाइन बना सकते हैं। बच्चों को ना अलग अलग डिज़ाइन की कुछ चीज़ें बना कर दीजिए खाने को तो बहुत ही खुश हो जाते हैं। और सिर्फ बच्चे ही क्या, बड़ों को भी थोड़े अलग डिज़ाइन वाले अलग शेप वाले चीज़ दीजिए तो वो अच्छे, मतलब वो देखने में सुंदर लगता है, खाने में तो टेस्टी होता ही है। तो यहाँ पे हमारी ये जो नाश्ता है थोड़े से हमने काट लिए हैं। तो चलिए अब इन्हें फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हमने ऑयल चढ़ा रखा है गर्म होने के लिए। तो बहुत ही जल्दी से ये नाश्ता बन जाता है, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा इसे, बहुत ही टेस्टी लगता है मटर से बना हुआ ये नाश्ता।
तो इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया तो मीडियम फ्लेम पे हम इन्हें फ्राई करेंगे। लो फ्लेम पे मत फ्राई करिएगा क्योंकि उस लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो ये थोड़ा सा ऑयल को ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही हम इन्हें फ्राई करेंगे। थोड़ा ये क्रिस्पी हो गया तो बस अभी इसे हम निकाल लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा चावल के आटे से बना हुआ है ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी भी लगेगा। इसमें हमने मसाले डाले हैं, मटर डाले हैं तो बहुत ही अलग सा, बहुत ही टेस्टी सा इसका टेस्ट आता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसे आप अपनी पसंद की किसी भी चटनी या सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही पसंद आएगा। तो चाय के साथ आप इस रेसिपी को ट्राई करें। तो इसे निकाल के टिश्यू पेपर पर रख दें ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल रहेगा वो निकल जाएगा। तो इसी तरीके से बाकी को भी हम फ्राई कर लेंगे।
तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है ये नाश्ता, आप सुन सकते हैं। तो ताज़ी मटर से बनी हुई ये नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगी, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा।